स्वागत है आपका, मैं हूं आपके साथ इंद्रजीत कौर और इस वक्त की हरियाणा और Himachal की तमाम बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाएंगे। शुरुआत हरियाणा से करते हैं। हरियाणा में हड़ताल के फैसले पर अडिग बिजली कर्मचारियों की हड़ताल को टालने के लिए हरियाणा सरकार की ओर से एक और पहल की गई है। हरियाणा सरकार ने आज बिजली कर्मचारियों को बातचीत के लिए बुलाया है। सरकार की ओर से बातचीत के लिए बिजली 3 सदस्यों की एक कमेटी बनाई गई है। इस कमेटी के अध्यक्ष कैबिनेट मंत्री कृष्णलाल पंवार को बनाया गया है। सरकार की ओर से कहा गया है कि बिजली विभाग का निजीकरण नहीं किया गया है, सिर्फ 23 सब डिवीजन की मेंटेनेंस का काम प्राइवेट कंपनी को दिया गया है। बिजली कर्मचारियों की मुलाकात आज हरियाणा निवास में होगी। गौरतलब है कि बिजली कर्मचारियों ने 29 और 30 जून को 2 दिन की हड़ताल का ऐलान किया है। हालांकि सरकार ने इस हड़ताल पर रोक लगाते हुए एस्मा लगा दिया है, लेकिन उसके बाद भी बिजली कर्मचारी हड़ताल के अपने फैसले पर अडिग है। वहीं सरकार का कहना है कि बिजली विभाग का निजीकरण नहीं किया गया है, सिर्फ 23 सब डिवीजनों की मेंटेनेंस का काम निजी कंपनी को दिया गया है।
टेबल पर बैठकर उनसे बात करेंगे और उनसे अपील भी करते हैं कि बिजली एक नेसेसिटी है, इसलिए वो टेबल पर बैठ करके इस बात का समाधान सरकार सहानुभूति करना चाहती है और उनकी बात सुन करके हम सहानुभूति विचार करके उसको विड्रा करने की अपील करते हैं। सरकार जब सामने सामने बैठेंगे वो क्या कहते हैं, हम सरकार उसका बेखूबी से रिप्लाई देंगे और जो एक मिसअंडरस्टैंडिंग है प्राइवेटाइजेशन करने वाली, हम उस बात को क्लियर करेंगे। हम इसको प्राइवेटाइजेशन नहीं कर रहे, हम एक पार्ट केवल मेंटेनेंस उनके हाथ में दिया है, बस।
उधर सर्व कर्मचारी संघ ने बिजली कर्मचारियों की 29 और 30 जून को होने वाली हड़ताल का समर्थन किया है। सर्व कर्मचारी संघ ने कहा है कि सरकार का एस्मा लगाने का फैसला गलत है। बिजली कर्मचारी पहले ही कह चुके हैं कि 2 दिन की हड़ताल के दौरान किसी तरह का नुकसान नहीं किया जाएगा, उसके बाद ही भी एस्मा लगाया जाना गलत है।
सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा ने जो बिजली की 2 दिन की हड़ताल है 29 और 30 जून की, उसका राज्य स्तर पे फैसला लेके समर्थन करने का निर्णय किया है।
निजीकरण की नीति के खिलाफ है। हम हड़ताल के द्वारा कोई नुकसान नहीं करना चाहते। बिजली का कर्मचारी अकेला नहीं है। सरकार किसी भी तरीके से कर्मचारियों का दमन करेगी तो पूरे प्रदेश का कर्मचारी बिजली कर्मचारियों के साथ खड़ा होगा। हम जनता के बीच में जा रहे हैं। ये जो निजीकरण के फायदे नुकसान है, सरकार जिनको फायदों के तौर पे गिना रही है, हम अवेयर कर रहे हैं उनको लोगों को इन नुकसान से।
तो बिजली कर्मचारी हड़ताल करने पर अड़िग है, जबकि सरकार बीच का रास्ता चाहती है। हालांकि समर्थन सर्व कर्मचारी संघ का भी मिल गया है इन बिजली कर्मचारियों को, लेकिन सरकार जो है बातचीत के जरिए इस पूरे मसले का हल निकालना चाहती है। ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं जी मीडिया संवाददाता ललित शर्मा, फोन लाइन पर हमारे पास साथ जुड़ चुके हैं। ललित, अपडेट जानना चाहूंगी, कब तक आखिर ये बातचीत संभव है सरकार की तरफ से और बिजली कर्मचारियों की ओर से?
इंदर, निश्चित तौर से अगर हम बात करें, जो सरकार है वो बात करना चाहती है और उसके लिए आज जो बिजली कर्मचारी के जो प्रतिनिधि मंडल है उनको बुलाया गया है। जो मीटिंग का समय था वो 4 बजे का रखा गया था, लेकिन फिलहाल अगर अभी हम बात करें जो कर्मचारी संघ की ओर से जो बिजली कर्मचारी है वो यहाँ पर फिलहाल अभी तक नहीं पहुंचे हैं। और वहीं अगर हम बात करें सरकार की ओर से जो 3 सदस्य जो कमेटी बनी थी जिसमें परिवहन मंत्री कृष्णपाल पंवार, उसके अलावा अगर हम बात करें मुख्य सचिव DS जेसी और उसके अलावा बिजली विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव राजन गुप्ता है, वो जरूर यहाँ पर हरियाणा निवास में पहुंच चुके हैं और उनका इंतजार किया जा रहा है। फिलहाल अगर हम बात करें जो निजी कर्मचारी हैं वो भी इस मीटिंग के लिए आ रहे हैं, लेकिन फिलहाल अभी वो यहाँ पर नहीं पहुंचे हैं। वहीं पर अगर हम बात करें कृष्ण जो पाल है उनका साफ तौर पर यही कहना है कि जो 23 सब डिवीजन है उनका निजीकरण नहीं किया गया है, सिर्फ और सिर्फ उनके मेंटेनेंस का जो काम है वही निजी हाथों में दिया गया है। फिलहाल देखना यही होगा कि 2 दिन की जो स्ट्राइक है उस पर क्या रुख रहता है, वो मीटिंग जिस जब शुरू होगी उसके बाद ही पता चल पाएगा। लेकिन फिलहाल अगर हम बात करें, बात यही है कि अभी तक जब तक मीटिंग शुरू होती है उसके बाद क्या निकलता है उस पर हमारी नजर बनी रहेगी। जी
लेकिन ललित, क्या इस बीच आपकी बिजली कर्मचारियों से बातचीत हो पाई है? क्या वो बातचीत करना चाहते हैं इस वक्त पर, क्योंकि वो हड़ताल करना चाह रहे थे?
इंदर, अगर हम बात करें बिजली कर्मचारी की जो नेता है उनके साथ जरूर बात हुई, उनका साफ तौर पर यही कहना है कि वो बात जरूर करेंगे। साफ तौर पर उनकी एक और नाराजगी अस्मा को लेकर भी है, जहां पर उन्होंने 29 और 30 तारीख को जो हड़ताल करेंगे उनको अस्मा जो एक्ट लगाया गया है उसको लेकर भी उनके विरोध है, उसको लेकर भी उन्होंने अपना रोष जताया है। अगर हम बात करें लगातार पिछले कई महीनों से जो बिजली कर्मचारी हैं प्रदेश के अलग अलग जिलों में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, फिलहाल अभी वो बैठक के लिए आएंगे और जब बैठक में क्या बातचीत होती है और किस निष्कर्ष पर क्या चीज निकल कर आती है ये देखना रहेगा। लेकिन फिलहाल अगर हम बात करें 29 और 30 तारीख की जो हड़ताल है उसके ऊपर क्या समीकरण बन के बैठते हैं, क्या रास्ता निकल पाता है, उसी को लेकर जो सरकार की ओर से भी 3 सदस्यीय कमेटी है वो बनाई गई है और बातचीत के लिए कर्मचारियों को बुलाया गया है।
जी बिल्कुल, तो सरकार जो है बीच का रास्ता यानी कि बातचीत के जरिए इस मसले का हल निकालना चाहती है, लेकिन बिजली कर्मचारी जो हैं वो हड़ताल करने पड़ रही है।
जी सर।
लेकिन बातचीत संभव हो सकती है क्योंकि अभी बातचीत के लिए जो 3 सदस्यीय कमेटी है वो बैठा दी गई है और इंतजार सिर्फ इस बात का है कि ये बैठक कब तक होगी। आपको तमाम अपडेट देते रहेंगे। ललित, आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।